छोड़ो, मैं, मैं राजस्थान की गहलोत साहब की बात, वो कांग्रेस ने पिछड़ों को छला में धोखा दिया, सचिन पायलट के चेहरे पे वोट ली हैं और उसको चीफ मिनिस्टर नहीं बनाया। तमाम पिछड़े जितने भी हैं, जाट, गुजर, यादव, कश्यप, सोनार, लोहार, कुमार, तमाम पिछड़े खिलाफ हैं और इस बार दिखा देंगे कि सचिन पायलट को मुख्यमंत्री ना बनाना कांग्रेस को कितना भारी पड़ेगा। उत्तर प्रदेश में साढ़े तेरह परसेंट वोट अपना लेके इकट्ठा खड़े हुए हैं, जिधर चले जाएंगे उधर ही पूरी जीत चली जाएगी। हालांकि हमारी बहन मायावती जी कह चुकी हैं कि हम चुनाव अलग लड़ेंगे। अरे इनकी छोड़ो, पंजाब में कांग्रेस की और आपकी यही लड़ाई है, हरियाणा में कांग्रेस की और आपकी यही लड़ाई है, और मध्य प्रदेश में समाजवादी पार्टी, आरएलडी और कांग्रेस की यही लड़ाई है, राजस्थान में आरएलडी और समाजवादी की यही लड़ाई है, छत्तीसगढ़ में भी आप पार्टी की यही लड़ाई है। उधर गठबंधन में उधर उसके चीफ मिनिस्टर पे आरोप लगा रहे हैं। ये कहाँ गठबंधन, मुझे नहीं लगता 2024 तक ये पार उतरेगा। जो फ़लस्तीनी है उनके दशकों से कुछ हो सकता है, कुछ डिमांड ऐसी हो जो जेन्युइन हो, उसका संघर्ष पिछले दिनों चल रहा है, हो भी सकता है और वर्ल्ड को इस पे संज्ञान लेके सोचना चाहिए था अगर ज़रूरत थी तो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ के लोग सड़कों पर हथियार लेके आ जाएंगे और युवतियों की हत्या करके उनको बिल्कुल निर्वस्त्र करके और उनको खुले टेम्पुओं कारों में डाल करके उनके ऊपर हथियार लेकर के बैठेंगे और दूसरे लोग आके उन पे थूकेंगे और छोटे-छोटे बच्चों को जैसे इनको पालतू जीवों को या पक्षियों को बंद कर देते हैं, इस तरह बंद कर रखें। ये उग्रवाद का समर्थन किसी को भी नहीं करना चाहिए, चाहे कोई पार्टी हो चाहे कोई संगठन हो। हाँ, इतना ज़रूर है कि जो देश में जो हमारे लोग हैं, जैसे मैं हूँ, मुझे मुसलमानों ने चुनाव जिताने में बहुत बड़ी हिस्सेदारी रही है, पर कुछ लोग चुनिंदा जो खुद एमएलए जीतना चाहते हैं, खुद एमपी जीतना चाहते हैं या कहीं पे अपनी पार्टी को इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, तो जाके फ़लस्तीन और जाकर के इजराइल के बारे में अपनी जहरीली अगर जबान खोलते हैं तो देश का माहौल ख़राब होता है और देश का माहौल ख़राब करने का किसी को भी अधिकार नहीं है। इस पे ज़्यादा चर्चा नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा बात नहीं होनी चाहिए। एक ही बात होनी चाहिए, उग्रवादी किसी भी जाति के हों, किसी भी धर्म के हो, वो उग्रवादी हैं और उनकी खिलाफत होनी चाहिए।